Back. Hello students, welcome back in my class. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा बारह की अंग्रेजी की बुक panorama का चैप्टर The Rattrap. और इस वीडियो में मैं लेकर के आया हूँ इस चैप्टर का थर्ड पार्ट। और ये कि यदि आप मेरे नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ Subscribe करें मेरे चैनल को studytime by Rajesh Sharma. और ये कि वीडियो को प्लीज़ पूरा देखें जिससे आप बेहतर तरीके से लेसन को समझ सकें। Let's start. It was not more than half an hour before they heard the sound of carriage wheels outside the forge. It was not more than half an hour, अभी आधी घंटा भी नहीं हुआ था और उन्होंने फोर्ज के बाहर, ढलाई घर के बाहर एक कैरीज के व्हील्स की आवाज़ सुनी, एक गाड़ी के पहियों की आवाज़ सुनी। यानी जो आयरन मास्टर था जिसने काफ़ी प्रयास किया था उस रैट ट्रैप पेडलर को अपने साथ ले जाने का, लेकिन वो नहीं माना और आखिरकार वो वहाँ से चला गया था। और अभी उसको गए हुए आधी घंटा भी नहीं हुआ था कि, अ, फोर्ज के बाहर सभी लोगों ने एक गाड़ी के पहियों की आवाज़ सुनी। And a new guest came in, और उस गाड़ी में शायद कोई आया होगा तो एक नया मेहमान अंदर आया। But this time it was not the iron master, लेकिन इस बार जो मेहमान आया था वो आयरन मास्टर नहीं था। He had sent his daughter, उसने अपनी डॉटर को भेजा था, अपनी बेटी को भेजा था। अपारेंटली होपिंग, स्पष्ट रूप से ऐसी आशा करते हुए, that she would have been power of persuasion, कि उसके पास बेटर पावर है परसुएशन का, यानी उसके पास अच्छा पावर है मनाने का, देन ही हिमसेल्फ, बजाय उसके स्वयं के। यानी आयरन मास्टर ने ये सोच करके अपनी बेटी को भेजा कि मेरे से तो ये चला नहीं है रैट ट्रैप पेडलर, शायद मेरी बेटी इसको बेहतर तरीके से मना लेगी और घर लेकर के आ जाएगी। शी एंटर्ड, वो अंदर आई, फॉलोड बाई ए वैलेट, और उसके पीछे पीछे उसका नौकर आया, वैलेट आया, carrying on his arm a big fur coat, और वो जो नौकर था उसने अपने हाथों पर एक बड़ा सा फर का कोट डाल रखा था, यानी एक फर का कोट लेकर के आया अपने हाथों में पकड़ के। She was not at all pretty, हालांकि वो जो लड़की थी वो ज़्यादा खूबसूरत नहीं थी, but seemed modest and quite shy, लेकिन वो काफ़ी मॉडेस्ट और जो है शाई दिखाई पड़ती थी, यानी बहुत ज़्यादा एक तरीके से यूँ कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा विनम्र और काफ़ी शर्मीली सी दिखाई देती थी। In the forge everything was just as it had been earlier in the evening, और फोर्ज के अंदर जो चीज़ें थी वो ठीक अभी भी वैसी ही थी जैसा कि पहले शाम के वक्त थी। अर्लियर इन द इवनिंग यानी पहले जो शाम के वक्त जो परिस्थितियाँ थी उस फोर्ज के अंदर, उस ढलाई घर के अंदर, आज अभी भी कंडीशन वैसी की वैसी वहाँ पर थी। यानी कि the master blacksmith and his apprentice still sat on their bench, यानी कि जो मास्टर ब्लैक स्मिथ था और जो उसका अप्रेंटिस था, यानी जो उसका प्रशिक्षु था, स्टिल अभी भी सेट बैठे हुए थे ऑन their bench, अपनी बेंचों के ऊपर, यानी अपनी बेंच के ऊपर बैठे हुए थे दोनों जैसा पहले बैठे हुए थे। And iron and charcoal still glowed in the furnace, और चारकोल और आयरन यानी कोयला और लोहा अभी भी फर्नांस में चमक रहे थे, कहने का मतलब अभी भी गर्म हो रहे थे। The stranger had stretched himself out on the floor, और उस स्ट्रेंजर ने यानी उस रैट ट्रैप पेडलर ने स्ट्रेच कर लिया था अपने आप को ऑन द फ्लोर, फर्श पर, यानी फर्श पर वो लेट गया था, फैला लिया उसने। And lay with a piece of pig iron, और उसने एक पिग आयरन के टुकड़े को यानी एक कच्चे लोहे के टुकड़े को रख लिया अंडर his head, अपने हेड के नीचे यानी सिर के नीचे तकिया बना करके। And his hat pulled down over his eyes, और उसने अपने हैट को खींच करके अपनी आँखों के ऊपर डाल लिया था। As soon as the young girl caught sight of him, और जैसे ही उस यंग गर्ल ने, उस युवा लड़की ने उसको देखा, she went up and lifted his hat, वह उसके पास तक गई और उसके हैट को उठाया, यानी जो उसने डाल रखा था अपने सिर के ऊपर, आँखों के ऊपर, उस हैट को पकड़ करके हटा लिया। The man was evidently used to sleeping with one eye open, और स्पष्ट रूप से वो जो आदमी था वो एक आँख खुली रख के सोने का आदी था, यानी वो एक आँख खुली रख के सोया करता था। कहने का मतलब बहुत ही चौकन्ना रहता था। Sleeping with one eye open, यानी एक आँख खुली छोड़ के सोना।
इसका मतलब होता है कि चौकन्ना होकर के सोना। He jumped up abruptly, और जैसे ही उसका हैट हटाया गया तो वो उछल करके खड़ा हो गया, अचकचा करके, and seemed to be quite frightened, और बहुत एकदम से भयभीत दिखाई पड़ा, frightened. My name is Adela Wilmsen, said the young girl. और उस यंग गर्ल ने कहा कि भाई मेरा नाम एडला विलमेंसन है और my father came home and said, मेरे पिताजी घर आए थे और उन्होंने मुझसे कहा that you wanted to sleep here in the forge tonight, कि आज की रात तुम इस फोर्ज में, इस ढलाई घर में सोना चाहते थे। And then I asked it permission, तब मैंने उनकी आज्ञा मांगी टू कम, यहाँ आने की, and bring you home to us, और तुमको हमारे घर ले जाने की। I am so sorry captain, captain मुझे बहुत दुख है इस बात का कि that you are having such a hard time, कि तुम बहुत, यानी तुम्हारा जो वक्त है वो बहुत बुरा रहा है, यानी तुम्हारी हालत बहुत ख़राब रही है। She looked at him compassionately with her heavy eyes, उसने अपनी हैवी आइज से, यानी गंभीर आँखों से, अ, उसकी तरफ करुणापूर्ण तरीके से देखते हुए कहा, सहानुभूतिपूर्ण तरीके से देखते हुए कहा। And then she noticed that the man was afraid, और तब उसने ये नोटिस किया कि वो आदमी डरा हुआ था। Either he has stolen something or else he has escaped from jail, she thought. तब उस लड़की ने सोचा कि शायद हो सकता है या तो ये आदमी जो है इसने कोई चीज़ चुराई है या फिर वो जेल से भाग कर के आया। इस तरह उसने सोचा, उस यंग गर्ल ने उसको भयभीत देख करके। एंड एडेड क्विकली, लेकिन तुरंत ही उसने अपनी बात को जारी रखा, आगे बढ़ाया। You may be sure captain, captain तुम आश्वस्त हो सकते हो, श्योर हो सकते हो that you will be allowed to leave us just as freely as you came. यानी उस लड़की ने उसको ये कहा आश्वस्त करने के लिए कि कप्तान तुम हमको उतनी ही आज़ादी के साथ छोड़ सकते हो जितनी आज़ादी के साथ तुम यहाँ आए हो, यानी जब भी तुम चाहो तुम हमको छोड़ करके जा सकते हो।
Only please stay with us over Christmas Eve. तुम सिर्फ क्रिसमस की जो ये ईव है, यानी क्रिसमस की जो पूर्व संध्या है, इस पूर्व संध्या के अवसर पर कृपा करके, यानी कृपया हमारे साथ रहें। She said this in such a friendly manner that the Rattrap peddler must have felt confidence in her. और उसने अपनी इस बात को इतने फ्रेंडली मैनर में कहा, इतने मित्रतापूर्ण तरीके से कहा कि वो जो रैट ट्रैप पेडलर था उसे उसकी बातों पर विश्वास हो गया, कॉन्फिडेंस हो गया। It would never have occurred to me that you would bother with me yourself miss, he said. तब उस पेडलर ने कहा कि miss, it would never have occurred to me, यानी मैं कभी भी इस बात को नहीं जान पाया, यानी मुझे, अ, कभी भी इस बात का पता नहीं चला कि तुम मेरी इतनी परवाह करती हो, यानी मुझको लेकर के इतनी परेशान हो। I will come at once, यदि ऐसी बात है तो I will come at once, मैं तुरंत तुम्हारे साथ चलूँगा। He accepted the fur coat, उसने उस फर के कोट को जो लाया गया था नौकर के द्वारा उसे स्वीकार कर लिया। Which the valet handed him with a deep bow, यानी उस नौकर ने उसके उस फर के कोट को बड़ी, अ, जो है डीप बो के साथ, यानी बड़ी आदर और सम्मान के साथ सिर झुका करके, अ, रैट ट्रैप पेडलर को हैंड, हैंडेड कर दिया, मतलब उसे सौंप दिया। Threw it over his rags and followed the young lady out to the carriage. Threw it over his rags, और उसने पेडलर ने अपने रैक्स के ऊपर डाल करके उस फर के कोट को, यानी अपने जो फटे टूटे जो कपड़े उसने पहन रखे थे उनके ऊपर उस फर के कोट को डाल करके डाल लिया उसने और उस बाहर कैरिज तक उस यंग लेडी के पीछे पीछे चला गया। Without granting the astonished blacksmiths so much as a glance, और जो ब्लैक स्मिथ जो थे वहाँ पर, जो लुहार थे, उनकी तरफ जो है एक निगाह भी नहीं डाली उसने जाते वक्त, यानी बिना उनकी तरफ एक निगाह डाले रैट ट्रैप पेडलर उस फर के कोट को अपने फटे टूटे कपड़ों के ऊपर डाल करके उस यंग लेडी के पीछे पीछे कैरिज तक चला गया। But while he was riding up to the manor house, और जब वो कैरिज में बैठ करके मैनर हाउस की तरफ जा रहा था, उनकी कोठी की तरफ जा रहा था, हवेली की तरफ जा रहा था, तो ही हैड एविल फॉरबॉडिंग्स, तो उसे अनिष्ट की आशंका हुई।
Why the devil did I take that fellow's money, he thought. उसने मन में सोचा कि मैंने उस के धन को क्यों लिया, मैंने उसके धन को क्यों चुराया। यानी वो बात फिर दोबारा उसके दिमाग में आई कि मैंने उस आदमी के, उस क्रॉफ्टर के जो है धन को क्यों चुराया। Now I am sitting in the trap and will never get out of it. और उसने ये सोचा कि अब मैं इस ट्रैप के अंदर बैठ रहा हूँ और इससे कभी भी बाहर नहीं निकल पाऊँगा, यानी मैं अब जाल में फंस गया हूँ और इससे कभी भी बाहर नहीं निकल पाऊँगा। इस तरह उसने सोचा। The next day was Christmas Eve. अगले दिन क्रिसमस की पूर्व संध्या थी। And when their own master came into the dining room for breakfast, और जब उनका मालिक यानी आयरन मास्टर केम आया into the dining room, dining room, dining room के अंदर फॉर ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट करने के लिए, ही प्रोबेबली थॉट, संभवतः उसने ये सोचा, विद सेटिस्फैक्शन, बड़े ही संतुष्टिपूर्ण तरीके से, of his old regimental comrade, अपने उस पुराने सेना के सिपाही के बारे में, whom he had run across so unexpectedly, अनपेक्षित रूप से, यानी जिसकी अपेक्षा नहीं की जाए, यानी अनपेक्षित रूप से जिससे उसकी मुलाकात हो गई थी। First of all we must see to it that he gets a little flesh on his bones, he said to his daughter. तो उसने अपनी पुत्री से कहा, यानी आयरन मास्टर ने अपनी पुत्री से कहा कि भाई देखो, सबसे पहली चीज़ तो हमको ये देखना है कि इसकी हड्डियों के ऊपर थोड़ा सा फ्लैश चढ़ जाए, मांस चढ़ जाए। Who was busy at the table, जो अपनी टेबल पर व्यस्त था, यानी अपनी टेबल पर नाश्ता करते वक्त आयरन मास्टर ने अपनी बेटी से ये कहा कि भाई बेटी, अपन को पहले तो ये ध्यान रखना है कि ये जो मेरा मित्र है, सेना का जो पुराना सिपाही है, तो सबसे पहले तो हमको ये ध्यान रखना है कि इसके जो है ये जो इतना दुबला पतला हो रहा है तो इसकी हड्डियों के ऊपर थोड़ा सा मांस चढ़ जाए, ये हमको ध्यान रखना है। And then we must see that he gets something else to do than to run around the country selling rat trap. और फिर हमको ये भी देखना चाहिए कि इसको कुछ काम धंधा मिल जाए, यानी इसको करने को कोई और काम मिल जाए बजाय इस तरह घूम घूम करके चूहेदानी बेचने के। It is queer that things have gone downhill with him as badly as that, said the daughter. तब उसकी पुत्री ने कहा कि बड़ी विचित्र बात है कि इसके हालात इतने ज़्यादा बिगड़ गए हैं Last night I did not think there was anything about him to show that he had once been an educated man. पिछली रात मुझे नहीं लगा कि इसमें कोई भी ऐसी चीज़ थी जो ये दिखा सकती थी कि वह कभी कोई शिक्षित व्यक्ति रहा था, उसकी पुत्री ने कहा। You must have patience my little girl, said the father. तब पिताजी ने कहा कि तुम्हें धैर्य रखना चाहिए मेरी बच्ची, पेशेंस रखना चाहिए। As soon as he gets clean and dressed up, जैसे ही ये नहा धो लेगा, क्लीन हो जाएगा और ड्रेस्ड अप हो जाएगा, कपड़े पहन लेगा, तो you will see something different, तो तुमको ये बिल्कुल अलग ही दिखाई देगा। Last night he was naturally embarrassed, पिछली रात ये स्वाभाविक रूप से एम्बारेस्ड था, बहुत परेशान था। The tramp manners will fall away from him with the tramp clothes, यानी उसकी आवारागर्दी वाले कपड़ों के उतरते, यानी उसकी आवारागर्दी वाले कपड़ों के उतरते ही उसकी आवारगी के हाव भाव भी समाप्त हो जाएंगे। Just as he said this the door open, और ठीक तब जब ये बात कही गई, just as he said this, और ठीक उसी वक्त जब आयरन मास्टर ने ये कहा, तो the door opened, दरवाज़ा खुला, एंड द स्ट्रेंजर एंटर्ड, और वो अजनबी अंदर आया। Yes, now he was truly clean and well dressed. अब सभी ने उसकी तरफ देखा तो ये पाया कि वो अब पूरी तरीके से बिल्कुल क्लीन लग रहा था और पूरी तरह से उसने कपड़े पहन रखे थे, यानी वो नहा धो करके बिल्कुल स्वच्छ लग रहा था और उसने पूरी तरीके से ढंग के कपड़े पहन रखे थे। The valet had bathed him, उनका जो नौकर था उसने उसको नहलवाया था। कट his hair, उसके बाल, बालों की कटिंग की थी, यानी बाल छांटे उसके। एंड सेव्ड हिम, और उसकी दाढ़ी भी बनाई थी। Moreover he was dressed in a good looking suit of clothes, इससे भी अधिक बड़ी बात ये थी कि उसने अच्छे दिखाई पड़ने वाले, यानी उसने अच्छा दिखाई पड़ने वाला कपड़ों का एक सूट भी पहन रखा था। Which belonged to the iron master, जो कि आयरन मास्टर का था, यानी उसने आयरन मास्टर का अच्छा दिखने वाला एक सूट भी पहन रखा था। He wore a white shirt and a starched collar and whole shoes. उसने सफ़ेद रंग की शर्ट पहन रखी थी और जिसके कॉलर कड़क थे और पूरे बड़े वाले जूते पहन रखे थे। But although his guest was now so well groomed, their own master did not seem pleased. हालांकि उनका जो मेहमान था अब बिल्कुल पूरी तरह से सजा धजा था, यानी बिल्कुल सज गया था, वो ग्रूम्ड हो गया था, कहने का मतलब एक दूल्हे की तरह सज गया था। लेकिन उसकी उस सजावट से जो आयरन मास्टर था वो खुश नहीं हुआ। He looked at him with puckered brow, उसने भौहें चढ़ा करके, अ, उसे देखा उसकी तरफ। And it was easy to understand, और ये समझना बहुत आसान था, that when he had seen the strange fellow, उसने जब स्ट्रेंज फेलो को उस वक्त देखा था, in the uncertain reflection from the furnace, उस फर्नांस की अनिश्चित रोशनी के अंदर, तो he might have made a mistake, तो उससे निश्चित रूप से कहीं ना कहीं गलती हुई थी। बट that now, लेकिन अब, अब स्थितियां बदल गई थी। When he stood there in broad daylight, अब जबकि वो खुली रोशनी में खड़ा हुआ था, यानी दिन की रोशनी में खड़ा हुआ था, ब्रॉड डे लाइट में था, तो हर चीज़ बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रही थी। और it was impossible to mistake him for an old acquaintance, और अब आयरन मास्टर से अपने पुराने परिचित के रूप में पहचाने नहीं जाने की गलती करने का कहीं कोई संभावना नहीं थी, यानी it was impossible to mistake, और अब असंभव था गलती करना, him for an old acquaintance, उसके लिए अपने पुराने परिचित के रूप में, यानी पुराने परिचित के रूप में उसे, अ, पहचानने में गलती करना असंभव था। What does this mean, he thundered, यानी आयरन मास्टर अब ये पहचान गया कि ये मेरा कोई पुराना पुराना मित्र नहीं है। जब उसने दिन की रोशनी में उसे देखा तो वो पहचान गया कि भाई ये तो कोई और ही आदमी है, ये मेरा कोई पुराना मित्र नहीं है। तो उसे बड़ा गुस्सा आया और उसने कहा कि what does this mean, he thundered, वह गरजा, क्या मतलब है इसका। The stranger made no attempt to dissimulate, लेकिन स्ट्रेंजर ने भी धोखा देने की कोई कोशिश नहीं की। He saw at once that the splendour had come to an end, वो तुरंत इस बात को समझ गया कि उसकी जो सारी जो शान शौकत उसे अभी मिली थोड़ी देर के लिए, उसका खात्मा हो गया था। यानी उसने सोच लिया कि उसकी शान शौकत अब खमा ख़त्म हो गई है। ही सा एट वंस, उसने तुरंत ये भांपा, देखा, that the splendour he had come, यानी जो शान शौकत थोड़ी देर के लिए उसके पास आई थी, कम टू एन एंड, उसका अंत हो गया था। It is not my fault sir, he said. तब उस रैट ट्रैप पेडलर ने कहा कि श्रीमान ये मेरा दोष नहीं है। I never pretended to be anything, मैंने कभी भी कोई और बनने का प्रिटेंड नहीं किया, बहाना नहीं किया, दिखावा नहीं किया। बट ए पुअर ट्रेडर, सिवाय एक गरीब व्यापारी के। यानी उस रैट ट्रैप पेडलर ने कहा कि श्रीमान जी मैंने किसी भी तरह आपको धोखा नहीं दिया, मैंने आपसे कभी नहीं कहा, कभी भी ये प्रिटेंड नहीं किया कि मैं कोई आपका मित्र हूँ, सिवाय इसके कि मैं एक पुअर ट्रेडर हूँ। यानी पुअर ट्रेडर के अलावा मैंने और कुछ भी दिखाने का बहाना कभी भी नहीं किया। And I pleaded and began to be allowed to stay in the forge. और मैंने तो आपसे बहुत गुजारिश की, बहुत प्रार्थना की कि मुझे फोर्ज के अंदर ही रुकने दिया जाए, यानी ढलाई घर के अंदर ही रहने दिया जाए। But no harm has been done, लेकिन अभी भी किसी तरह की कोई हार्म नहीं हुई है, कोई हानि नहीं हुई है। At worst I can put on my rags again and go away. सिर्फ इतना कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरे साथ ख़राब जो होगा वो ये कि मैं दोबारा से मेरे पुराने फटे टूटे कपड़े पहन सकता हूँ और यहाँ से चला जाता हूँ। Well said the iron master, तब उस आयरन मास्टर ने कहा कि ठीक है, हेजिटेटिंग ए लिटिल, थोड़ा सा हिचकिचाते हुए, it was not quite honest either, लेकिन फिर भी तुम पूरी तरीके से ईमानदार नहीं थे, यानी तुमको उसी वक्त मुझे स्पष्ट करना चाहिए था। You must admit that, तुमको ये बात स्वीकार करनी चाहिए थी, तुमको ये बात स्वीकार करनी चाहिए। And I should not be surprised if the sheriff would like to have something to say in the matter. और मुझे ये जान करके आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि इस मामले में शेरिफ भी यदि कुछ कहना चाहे, यानी न्याय अधिकारी यदि इस मामले में कुछ कहना चाहेगा इस मामले के अंदर, तो मुझे ज़्यादा इस बात का आश्चर्य नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब ये था कि उस आयरन मास्टर ने एक तरीके से उसे धमकी दी कि कि भाई ऐसा है कि अब इस मामले को न्यायाधिकारी के ऊपर छोड़ा जाएगा और वो जैसा भी चाहेगा वैसा तुम्हारे साथ किया जाएगा।
The tramp took a step forward and struck the table with his fist. तब ट्रैम्प यानी वो आवारा ने एक कदम आगे बढ़ाया और टेबल के ऊपर अपने हाथ का घूंसा मारते हुए कहा, Now I am going to tell you Mister Iron Master how things are, he said. तब उस रैट ट्रैप पेडलर ने कहा कि मिस्टर आयरन मास्टर, अब मैं तुमको ये बताने जा रहा हूँ कि चीज़ें क्या है, यानी बात किस तरह है। This whole world is nothing but a big rat trap. यानी उसने फिर वही अपनी बात उस आयरन मास्टर को सुना दी कि भाई this whole world is nothing but a big rat trap. उसने कहा कि ये सारी जो दुनिया है वो एक बड़े रैट ट्रैप के अलावा और कुछ भी नहीं है, एक बड़े बड़ी चूहेदानी के अलावा और कुछ नहीं है। All the good things that are offered to you, सारी अच्छी चीज़ें जो तुमको ऑफर की जाती है, are nothing but cheese rinds and bits of pork. वो सिवाय चीज़ रिंड्स के और बिट्स ऑफ पोर्क के अलावा कुछ नहीं है, यानी सुअर के मांस के टुकड़े और, अ, जो है पनीर के रिंड्स के अलावा कुछ नहीं है। Set out to drag a poor fellow into trouble. और ये सारी चीज़ें एक पुअर फेलो को, एक गरीब आदमी को, एक बेचारे आदमी को परेशानी में डालने के लिए लगाई गई हैं चारे के रूप में। And if the sheriff comes now and lock me up for this, और यदि शेरिफ आता है, न्याय अधिकारी आता है और मुझे इस काम के लिए यदि जेल में डालता है, लॉक, लॉकअप कर देता है, और इस कार्य के लिए यदि मुझे जेल में डाल दिया जाता है, then you Mister Iron Master, तब तुम mister iron master must remember, तुमको भी ये बात याद रखनी चाहिए, that a day may come, कि एक दिन आ, ऐसा आ सकता है, when you yourself may want to get a big piece of pork, जब तुम स्वयं भी एक बड़ा, आ, पोर्क का टुकड़ा लेना चाहो, and then you will get caught in the trap, और तब तुम भी हो सकता है कि ट्रैप के अंदर फंस जाओ, यानी हो सकता है कि तुम भी इस पिंजरे में फंस जाओ। The iron master began to laugh. Iron master उसकी बात सुन करके हंसने लगा। That was not so badly said my good fellow, मेरे अच्छे साथी, तुमने बहुत बुरी तरीके से नहीं कहा।
यानी तुमने जो कुछ भी कहा है वो ज़्यादा बुरा नहीं है। परहैप्स, संभवतया, we should let the sheriff alone on Christmas Eve. चलो ऐसा करते हैं, इस क्रिसमस की संध्या पर हम शेरिफ को उसके ही हाल पे छोड़ देते हैं, यानी उसको यहाँ नहीं बुलाते हैं, यानी न्यायाधिकारी को इस मामले में नहीं घसीटते हैं। But but now get out of here, लेकिन यहाँ से निकल जाओ, as fast as you can, यानी जितनी तेज़ी से हो सकता है उतनी तेज़ी के साथ तुम यहाँ से अब दफ़ा हो जाओ। But just as the man was opening the door, लेकिन जैसे ही वो आदमी दरवाज़ा खोलने जा रहा था, द डॉटर सेड, आयरन मास्टर की बेटी ने कहा, I think he ought to stay with us today, मैं चाहती हूँ कि इनको आज हमारे साथ ही रुकना चाहिए। I don't want him to go, मैं इनको यहाँ से नहीं जाना देना चाहती। And with that she went and closed the door, और इसके साथ ही वो आगे गई और दरवाजे को बंद कर दिया। What in the world are you doing, said the father. तब लड़की से आयरन मास्टर ने कहा, पिता ने कहा कि तुम क्या कर रही हो। The daughter stood there quite embarrassed, लड़की काफ़ी परेशान खड़ी रही वहीं पर, and hardly knew what to answer, और क्या जवाब दे वो नहीं जानती थी। That morning she had felt so happy, उस सुबह वह बहुत ज़्यादा खुशी उसने महसूस की। When she thought, जब उसने ये सोचा कि हाउ होम लाइक, कि कितना घर की तरह, एंड क्रिसमसी, और क्रिसमस की तरह, she was going to make things, वह चीज़ों को कर रही थी, for the poor hungry wretch, उस बेचारे, अ, जो है भूखे व्यक्ति के लिए, यानी उस भूखे व्यक्ति के लिए, अ, जो है बहुत ही घर की तरह और क्रिसमस के इस अवसर पर वो उस व्यक्ति के लिए चीज़ें, अ, कर रही थी, तैयार कर रही थी। She could not get away from the idea all at once, और अपने इस विचार को वो तुरंत ही अपने से दूर नहीं कर पाई, और अपने इस विचार को वो अपने से तुरंत ही दूर नहीं कर सकी। And that was why she had interceded for the vagabond, और यही कारण था कि उसने उस वेगाबॉन्ड के लिए वकालत की थी, इंटरसीड किया था।
I am thinking of this stranger here, said the young girl. तो उस यंग गर्ल ने कहा कि मैं इस अजनबी के लिए यहाँ कुछ सोच रही हूँ। He walks and walks the whole year long, यानी ये पूरे साल ये आदमी भागता रहता है, घूमता रहता है। And there is probably not a single place in the whole country, और पूरे देश के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर संभवतया एक भी ऐसी जगह नहीं है वेयर he is welcome, जहाँ इसका स्वागत किया जाता हो, and can feel at home, और जहाँ ये घर की तरह महसूस कर सके, ऐसी कोई भी जगह नहीं है। Wherever he turns he is chased away, ये जहाँ भी जाता है लोग इसका पीछा करते हैं। Always he is afraid of being arrested and cross examined, और हमेशा ये बेचारा जो है इस बात को लेकर के भयभीत रहता है कि कहीं इसे अरेस्ट नहीं कर लिया जाए, कहीं इसके साथ जो है क्रॉस एग्जामाइंड नहीं हो, कहीं इसके साथ पूछताछ नहीं हो। तो हमेशा पूछताछ किए जाने और एक तरीके से गिरफ्तार हो जाने का भय हमेशा इसके साथ बना रहता है। I should like to have him enjoy day of peace with us here. मैं चाहती हूँ कि एक दिन के लिए शांति के साथ ये हमारे साथ खुशी के साथ रहे। Just one in the whole year, साल में एक बार। The iron master mumbled something in his beard. The iron master mumbled something in his beard. उस आयरन मास्टर, आ, वो जो आयरन मास्टर था वो अपने दाढ़ी के अंदर बड़बड़ाया। He could not bring himself to oppose her. वह उसका अपोज नहीं कर सका, यानी अपनी बेटी की बात का विरोध नहीं कर सका। It was all a mistake of course, he continued. उसने कहना जारी रखा। It was all a mistake of course, she continued. यानी उस लड़की ने कहना जारी रखा। It was all a mistake, ये पूरी तरह से एक गलती थी वास्तव में। But anyway I don't think, लेकिन फिर भी मैं ये नहीं सोचती कि we ought to chase away human being, कि हमको भी एक, एक ऐसे व्यक्ति को भगा देना चाहिए, इस मानव को भगा देना चाहिए, कि हमको भी इस आदमी को यहाँ से भगा देना चाहिए। Whom we have asked to come here, जिसे हम ही यहाँ लेकर के आए हैं। And to whom we have promised Christmas cheer, और जिसके साथ हमने स्वयं ने ही क्रिसमस मनाने का वादा किया है। You do preach worse than a parson, said their own master. Iron master ने कहा कि अरे तुम तो जो है एक पादरी से भी बुरा उपदेश देती हो। I only hope you won't have to regret this. मैं तो सिर्फ इतनी आशा करता हूँ कि तुमको इसके ऊपर आ, किसी तरह का पछतावा नहीं होगा। मैं तो सिर्फ इस बात की आशा करूँगा कि तुमको तुम्हारी इस बात पर पछतावा नहीं हो कि तुम इस आदमी को यहाँ रोक रही हो। The young girl took the stranger by the hand and led him up to the table. तब लड़की ने उस स्ट्रेंजर का हाथ पकड़ा और उसे टेबल तक लेकर के आई, खाने की टेबल तक लेकर के आई। Now sit down and eat, she said. तब उसने कहा कि बैठो और खाना खाओ। For she could see that her father had given in, क्योंकि वो देख सकती थी कि उसके पिताजी ने आत्मसमर्पण कर दिया था, यानी उसकी बात मान ली थी। The man with the rat trap said not a word. तब चूहेदानी वाले उस आदमी ने एक शब्द भी नहीं कहा। He only sat down, वो सिर्फ बैठ गया। And helped himself to the food, और उसने खाना शुरू कर दिया। Time after time he looked at the young girl, और बार बार वो सिर उठा करके उस यंग गर्ल की तरफ देखता। Who had interceded for him, जिसने उसका बचाव किया था, यानी जिसने उसकी वकालत की थी उसके रुकने की। Why had she done it, उसने ऐसा क्यों किया था? What could the crazy idea be after that, इसके पीछे किस तरह का पागलपन से भरा हुआ विचार हो सकता था? तो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम इतनी ही बात करेंगे और आगे क्या होगा। अब चूंकि जैसा कि आपने देखा कि उस रैट ट्रैप पेडलर को उस यंग गर्ल ने किसी तरीके से अपने पिता के साथ बहस करके रोक लिया घर में क्रिसमस की ईव पर, और आगे क्या होने वाला है उस रैट ट्रैप पेडलर का, ये सारी चीज़ें हम अगले वीडियो में देखेंगे।